हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। दोस्तों मेरा नाम मनीष है एंड आप देख रहे हैं tech ton. आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं किस तरीके से आप जो है digilocker की मदद से जाति आवास से आय, ओबीसी सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, इन सभी में से आप किसी को भी download kaise करेंगे, मतलब सभी को आप download कर सकते हैं। जो ज़रूरत आपका होगा इन सभी में से आप जो है digilocker से download कर सकते हैं। ऐसे तो आप सर्विस प्लस की वेबसाइट से भी download कर सकते हैं, बट उसमें अगर आप download करते हैं तो आप कहीं पे भी आप दिखाइएगा, मतलब कि आप मोबाइल फ़ोन में उसका फ़ोटो वगैरह खींच के रखिएगा, कहीं पे दिखाइएगा। अगर आपके पास फिजिकल कॉपी नहीं रहेगा ये सर्टिफिकेट का तो आपको वो वैलिड नहीं माना जाएगा। लेकिन वहीं अगर आप digilocker से download कर लेते हैं तो अगर आपके पास फिजिकल कॉपी नहीं है ये सब सर्टिफिकेट का, तो अगर आप digilocker का दिखा देते हैं तो आपको वो ओरिजिनल मानेगा और वो मानना पड़ेगा। सो इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप जो है जाति आवासीय आय, ओबीसी एंड ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट को download कीजिएगा। कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो लास्ट तक देखिए वीडियो को। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है, मैं आपको बताना चाहूँगा, आप जो है digilocker का आप ऐप और वेबसाइट दोनों यूज कर सकते हैं। दोनों सेम सेम है, थोड़ा बहुत आपका इंटरफेस का मतलब कि चेंजेज है। मोबाइल फ़ोन में आपको थोड़ा अलग दिखेगा, लेकिन लैपटॉप में आपको थोड़ा अलग दिखेगा। मैं आपको लैपटॉप से बता रहा हूँ, आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको digilocker के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। देख सकते हैं digilocker dot G O V dot in का ये ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या आप गूगल पे सर्च कीजिएगा digilocker, पहला वेबसाइट दिखेगा, उस पर क्लिक करेंगे, आप इस वेबसाइट पे आ जाइएगा। आने के बाद यहाँ पर देख सकते हो आपको दो ऑप्शन दिया हुआ है, साइन अप का, साइन इन का। अगर आप जब पहली बार digilocker का यूज कर रहे हैं तो आपको साइन अप पे क्लिक करना होगा। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आप साइन अप पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको एक बार एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा, आप अकाउंट बनाइएगा तो आप सिर्फ एक बार ही अकाउंट को बना सकते हैं आप अपने आधार कार्ड से, क्योंकि आपको पता होना चाहिए digilocker का आप दो बार अकाउंट नहीं बना सकते हैं। तो काफ़ी बेसिक प्रोसेस होता है इसका अकाउंट बनाने का। अकाउंट कैसे बनाइएगा, इसमें मैं तो आपको इस वीडियो में अकाउंट बना के नहीं दिखा रहा हूँ क्यों, क्यों, क्योंकि मेरे पास किसी स्टूडेंट का डाटा नहीं है, लेकिन मैं इसमें ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया हूँ, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। काफ़ी ईजी है, ये सारा डिटेल फिल कीजिएगा, आपका जो है अकाउंट बन जाता है, ओटीपी जाता है, एक यूजर आईडी एंड पासवर्ड बनाना पड़ता है, बना लीजिएगा। तो यहाँ पर जैसे आप अकाउंट बना लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आपको साइन इन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा, मतलब साइन इन और लॉगिन सेम सेम होता है, थोड़ा डिफरेंट होता है, उसके बारे में यार मैं आपको यहाँ पे नहीं बताऊँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से आप साइन इन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर या आधार नंबर डालिएगा एंड जो आप छः डिजिट का सिक्योरिटी पिन बनाइएगा वो यहाँ पर आप डाल दीजिएगा। उसके बाद आप सिंपल साइन इन पे क्लिक कीजिएगा। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाता है, उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर जैसे आप सबमिट पे क्लिक कर देते हैं, आप लॉगिन कर जाते हैं, तो इस तरीके से आपका ऊपर में नाम दिखाता है वेलकम मनीष कुमार, जो आपका नाम रहेगा वो दिखाएगा। उसके बाद जो सर्टिफिकेट आप इशू कीजिएगा वो यहाँ पर आपको शो करेगा। एंड इस इस तरीके से आपका digilocker का आपको इंटरफेस खुलेगा। आप कभी यूज़ किए होंगे तो आपको पता ही होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपल सर्च डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आप जो digilocker से बहुत सारे बहुत सारा डॉक्यूमेंट को यहाँ से आप जो इशू करवा सकते हैं। तो सिंपल यहाँ पर आपको जाति आवासीय आय ओबीसी सर्टिफिकेट वगैरह download करना है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया हुआ है बिहार का, आप बिहार पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो बिहार में जितना भी सर्टिफिकेट इशू किया जाता है बिहार में, वो सब आपको दिख जाएगा। देख सकते हैं इतना ज़्यादा आपका सर्टिफिकेट यूज इशू किया जाता है digilocker की मदद से। तो यहाँ पर आपको जो सर्टिफिकेट download करना है वो आपको खोजना है। जैसे देख सकते हैं कास्ट सर्टिफिकेट है, करेक्टर सर्टिफिकेट है। इसके बाद नीचे आइएगा, मैं आपको दिखाता हूँ सब सर्टिफिकेट है जो जो मैं आपको download करके आप बताने वाला हूँ, जिसका सेम प्रोसेस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देख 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 सकते हैं ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट है, इनकम सर्टिफिकेट है, आ, देख सकते हैं ओबीसी सर्टिफिकेट है, ओबीसी सर्टिफिकेट है, ration card वगैरह भी download कर सकते हैं। और ये आपका आवास प्रमाण पत्र है। तो यहाँ पर मैं आपको एक download करके बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको निवास प्रमाण पत्र download करके बता देता हूँ। जो आपको download करना है उस पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर डालना है, मतलब कि आपको अपना आवेदन संख्या डालना है जो कि आपके सर्टिफिकेट में होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको tokan number डालना है। अब आपके पास tokan number नहीं होगा तो सिंपल आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। ये आपका सर्टिफिकेट इस तरीके से होगा, सब सर्टिफिकेट इसी तरीके से होता है। तो यहाँ पर आपका देख सकते हैं आपका ये है आपका, ये देख सकते हैं आपका ये है सर्टिफिकेट नंबर, जो रेफरेंस नंबर। और यहाँ पर आप आइएगा देख सकते हैं नीचे में आपको tokan number रहेगा। आपको दिखा देता हूँ मैं जूम करके। तो यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे में आपको tokan number दिया हुआ, तो इस tokan number को आप लिख लीजिएगा और यहाँ पर आपको डालना है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपको digilocker की मदद से आपको सर्टिफिकेट तभी आपके पास आएगा जब जब आपके पास सर्विस प्लस का सर्टिफिकेट होगा। तो यहाँ पर आपको tokan number डालना है, यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है, उसके बाद गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप जैसे गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं, इस तरीके से आपका रिक्वेस्ट आपका सबमिट में दिखाता है। थोड़ा सा आपको वेट करना होता है, ये ऑटोमेटिक आपका जो है download हो जाता है। थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ता है क्योंकि ये फैच करता है सर्टिफिकेट download. तो यहाँ पर आपका जैसे यहाँ पर आपका रिक्वेस्ट आपका दिखाता है, इस तरीके से आपको ब्लैंक दिखाने लगता है कभी-कभी, या आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका सर्टिफिकेट दिखा देता है। कभी-कभी आपका सर्वर डाउन होता है तो नहीं दिखाता है। तो उसके बाद आपको सिंपल इशू डॉक्यूमेंट पे जाना है। तो उसके बाद यहाँ पर आपका जो है सर्टिफिकेट आ जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर मेरा ये सर्टिफिकेट आ चुका है। देख सकते हो आज चार अक्टूबर है और यहाँ पर आपको ये दिखा दूँ मैं आपको चार अक्टूबर है। तो ये मेरा आ चुका है। सिंपल आपको download यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ से आपको ओपन करना है, सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये सर्टिफिकेट ओपन हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से देख सकते हो सेम सेम सर्टिफिकेट यहाँ पर ये है।
और यहाँ पर ये है सेम सर्टिफिकेट। मैं इसे ब्लर कर दिया हूँ क्योंकि भाई पर्सनल डाटा है, पर्सनल डाटा से ज़्यादा ज़रूरी है यूट्यूब मुझे कम्युनिटी गाइडलाइंस का स्ट्राइक वगैरह भी दे सकता है। तो इस तरीके से आप जो पूरा प्रोसेस की मदद से आप download कर सकते हैं। मैं आपको पूरा प्रोसेस बता दिया हूँ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और I hope आप अपना download कर लिए होंगे। download नहीं आपको हुआ होगा तो आप हमें मैसेज कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।